Hello students, welcome again to learn with dritiman. जैसा कि आपको पता है, कल हमने किए थे तत्सम और तद्भव। हम लोग कर रहे हैं राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तक नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं की हिंदी व्याकरण की पुस्तक में हमने स्टार्ट किए हैं तत्सम और तद्भव। ठीक है, तो कल हमने काफी कर लिए थे। चलिए नेक्स्ट करते हैं, उसके आगे के आपको करना बहुत जरूरी है क्योंकि इससे बाहर जो है वो आपके एग्जाम में नहीं आता है और आपको हर तत्सम और उसका तद्भव रूप वो मालूम होना चाहिए। तो एग्जाम की तैयारी करने के लिए आपको मेहनत करनी होती है, तो मेहनत जो है वो आपको, अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तक मेहनत करिए। ठीक है, ऐसा नहीं है कि किसी भी चीज़ को आप छोड़ देंगे, क्योंकि आप पूरी तरीके से मेहनत करके जाएंगे एग्जाम में तो आपको कोई नहीं हरा सकता है और ना ही आपको कोई पीछे कर सकता है, तो आपका जो सिलेक्शन है वो होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं इसी तैयारी के साथ। देखिए, हम लोगों ने कर लिए थे काफ़ी, तो उसके बाद से स्टार्ट हो रहा है तत्सम नयन। नयन जो कि तत्सम है, इसका तद्भव है नयन। ठीक है, देखिए नयन का तद्भव क्या है? नयन। निम्ब का तद्भव होगा नीम, निद्रा का होगा नींद, नासिका का होगा नाक। ठीक है, तो नासिका का तत्, नासिका तत्सम है, इसका तद्भव रूप है नाक। तो ये आपको पता होना चाहिए। इसी तरीके से एग्जाम में पूछ लिया जाएगा कि नाक का तत्सम रूप क्या होगा, तो क्या होगा? नासिका। नेक्स्ट है निम्बुक। निम्बुक होता है नींबू। तो देखिए कई बार नींबू जो है वो लिख दिया जाता है, तो वो शब्द शुद्धि के अकॉर्डिंग गलत होता है। क्या होता है? नींबू। ठीक है, तो यहाँ देखिए आपको यहाँ पर बिंदी भी लगानी है आपको, और बड़ी ई की मात्रा जो है वो ना के ऊपर होती है, तो ये होता है नींबू। निष्ठुर का होता है निठुर, पक्ष का है पंख, पथ का है पंथ, पक्षी का है पंछी, पदम का है पदम, पट्टिका का है पाटी, पर्यंक का है पलंग। नेक्स्ट देखिए, परीक्षा का है परख, परपट का है पापड़, पवन का है पौन, पौन, ठीक है, पत्र का है पत्ता और पांस का है फंदा, पृष्ठ का है पीठ। ठीक है, उसके बाद है पौत्र का है पोता, प्रतिच्छाया का है परछाई। तो जैसा कि कल भी मैंने आपको ये चीज समझाई थी कि आपको ये त्र है, आधा च है, आधा ल है, ये सारी चीजें आपको तत्सम में देखने को मिलती है और तद्भव में आपको ये जो चंद्रबिंदी है ये आपको देखने को मिलती है। ठीक है, तो इस तरीके से भी आप याद रख पाएंगे। नेक्स्ट है फागुन का है फाल्गुन का है फागुन, परशु का है फरसा, वधिर, वधिर कौन है? बहरा। ठीक है, तो तत्सम जो है वो है बधिर और तद्भव है बहरा। देखिए अभी आपको ये थोड़ा सा आसान लग रहा है तद्भव, लेकिन जब आप देशज शब्दों को पढ़ेंगे तब वहां कंफ्यूजन होगा। ठीक है, क्योंकि जो तद्भव और देशज शब्दों को पहचानने में थोड़ी परेशानी होती है। तत्सम से तद्भव बनाना यहाँ पर थोड़ी दिक्कत नहीं होती है, लेकिन तद्भव के बाद और वहां पर देशज शब्दों को पहचानना वहां पर आती है परेशानी। तो इसीलिए तद्भव रूपों को ध्यान से देखिए। बलि बर्द का है बैल, बंध्या का है बांझ, बरकर का है बकरा, बालुका का है बालू। देखिए बालुका छोटे ऊ की मात्रा है ला के नीचे। बुभुक्षु का है भूखा, वंशी का है बांसुरी, विकार का है बिगाड़, भक्त का है भगत। ठीक है, और भल्लक का है भालू। उसके बाद देखिए पत्र का है पत्ता, ये दोबारा से आया है। पाश का है फंदा, पाद का है पैर, पाषाण का है पाहन। ठीक है, पर्यायवाची में देखेंगे हम पत्थर का पाषाण, पाहन। तो पाषाण क्या है? तत्सम शब्द, और इसका तद्भव रूप है पाहन। पुच्छ का है पूंछ, पुष्कर का है पोखर। थोड़ा सा मैं इसलिए दबाव देती हूँ जिससे कि शब्द जो है और भी क्लियर हो जाए। ठीक है, तो पुष्कर का है पोखर, तो ये किसका है? तालाब के पर्यायवाची है। तो यहाँ आपको ये भी चीज समझ में आ रही है और कुछ शब्द जो है वो पर्यायवाची जो है वो आपको यहाँ याद भी हो जाएंगे। पिपासा का है प्यास, पीत का है पीला, पुत्र का है पूत, पुष्प का है पुहुप, पंक्ति का है पंगत, प्रहर का है पहर, पानीय का है पानी, पूर्ण का है पूरा, पंचम का है पांचवा। ठीक है, अब देखिए शब्द शुद्धि के अकॉर्डिंग इस शब्द पर ध्यान दीजिए, पांचवा, इसमें पा के ऊपर भी चंद्रबिंदी है व के ऊपर भी चंद्रबिंदी है। दोनों ही चंद्रबिंदी जो है वो आपको ध्यान देनी है, ठीक है? तो अब तक आपने यदि ध्यान नहीं दिए होंगे इन शब्दों को कैसे लिखा जाता है तो अब आपको ध्यान देना है, क्योंकि शब्द शुद्धि, वाक्य शुद्धि तो हर जगह जो है वो आपको मात्राएँ किस तरीके से कहाँ लगाई जाती हैं, ये सब कुछ आपको ध्यान देना है। चलिए तो व्याक, हिंदी व्याकरण के अंतर्गत हर एक टॉपिक जो है वो दूसरे टॉपिक से लिंक रखता है। तो ऐसा नहीं है कि एक टॉपिक पढ़ लिया तो वहाँ पर आपको दूसरी चीज देखने को नहीं मिलेगी। भल्लुक का है भालू, भागिनी का है भांजा, भिक्षा का है भीख। अब देखिए भिक्षा भिक्षा भिक्षा, इसी से क्या बना? भीख, ठीक है। तो भिक्षा का देखिए यहाँ पर क्षत्रिय का शाह है, यहाँ पर क्या बन गया? ये भीख बन गया। भद्र का है भला, भगनी का है बहिन, ठीक है, बहन बोलते हैं, लिखते क्या है? बहिन। भाद्रपद भादों, भ्रमर का है भौरा, भ्रातृ का है भ्रातृ, ठीक है, भ्रातृ है ये, इसका है भाई। वाष्प का है भाप, मशक का है मच्छर, ये ये भी आया है दोबारा से। मत्स्य का है मछली, मल का है मैल, मक्षिका का है मक्खी। तो यहाँ भी देखिए आप क्षत्रिय वाला शाह आ चुका है, ठीक है। तो ये क्या है? तत्सम शब्द। तत्सम मक्षिका का है तद्भव रूप मक्खी। मस्तक का है माथा, मयूर का है मोर। उसके बाद देखिए पंचम का है पांचवा, ये हमने अभी कर लिया था। पूर्व का है पूरब, ठीक है, पूर्व तत्सम है और इसका तद्भव रूप है पूरब। प्रिय का है पिय, प्रस्तर का है पत्थर। तो हमने अभी पाषाण, पाहन देखा था पत्थर का। तो और देखिए प्रस्तर का है पत्थर, तो प्रस्तर क्या है? तत्सम है और पत्थर इसका तद्भव रूप है। पितृ का है पितर, प्रकट का है प्रगट। यहाँ देखिए मनुष्य का है मानुष, मातृ का है माता, मास का है महीना या माह, मातुल का है मामा, मित्र का है मीत। तो इस तरीके से आप लोगों ने ध्यान दिया, इनको आप बार-बार देखेंगे तो आपको पता नहीं है कि आपकी जो तैयारी है वो किस तरीके से हो रही है और इतनी अच्छी तैयारी जो है वो आप लोगों ने पहले नहीं की होगी, क्योंकि आप लोग कंपटीशन की तैयारी करते हैं तो इन बुक्स को नहीं पढ़ते हैं। तो आपको बिल्कुल जॉब मिलेगी और बहुत अच्छी जॉब जो है वो आपकी लगेगी, चाहे आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो आप इन बुक्स को बिल्कुल फॉलो करिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं हम मुक्ता तत्सम का है मोती, ठीक है? तो एक आता है मुक्तावली। तो मुक्ता क्या अर्थ क्या होता है वो? मोती, यानी कि मोतियों की माला। नेक्स्ट है मुख का है मुँह, मेघ का है मेह। देखिए कई बच्चों को लगता होगा कि इतना आप धीरे धीरे क्यों पढ़ रहे हैं। धीरे धीरे पढ़ने का भी मतलब है, यदि मैं स्पीड से पढ़ती चली जाऊंगी तो आपको एक एक शब्द क्लियर नहीं होगा, है ना। और एक एक जो इसको पढ़ने के बाद जब हम उसके तद्भव रूप पर आते हैं तो वो हमको समझ में आता है। तो यदि आप यहाँ पर 200 तत्सम के तद्भव रूप देख लेंगे तो उनमें से आपको 100 जो है वो यहीं पर याद हो जाएंगे और आप दोबारा जब वीडियो को देखेंगे तब आपको ये चीज़ें और भी क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो इसलिए मैं थोड़ा सा धीरे ही इनको करवा रही हूँ। तो यदि आपको इस, थोड़ा सा जल्दी करना है तो आप वीडियो की जो स्पीड है उसको बढ़ाकर भी सुन सकते हैं। मृत्यु का है मौत, मृत्यु का है मौत, शमशान का है मसान, यति का है जति, यजमान का है जजमान, ठीक है। यजमान जो है वो है तत्सम और इसका क्या बना तद्भव रूप? जजमान। यमुना का है जमुना, तो ठीक है। तत्सम में हमने देखा अभी कि जो य होता है वो तद्भव रूप में आकर ज बन जाता है, ठीक है। यति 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 बोलते बोलते क्या हो गया? जति, ठीक है। य जो है वो किसमें बदल रहा है? जा में। चलिए, यजमान का हुआ जजमान, यहाँ पर भी य जा में बदल गया। यमुना का है जमुना, इसी तरीके से यम का है जम, यश का है जस, योगी का है जोगी, युवा का है जवान, यंत्र मंत्र का है जंतर मंतर और यशोदा का है जसोदा। तो देखा आपने, यह जो था तत्सम में वो तद्भव में आकर जा में बदल गया। तो यहाँ आपको एक और पॉइंट जो है वो याद करने को मिला। इससे संबंधित बहुत सारे जो आपके आएंगे तत्सम, तो आप वहां पर बहुत आसानी से कर पाएंगे कि यदि तत्सम में यह है बिल्कुल शुरुआत में, तो तद्भव में आप उसे जा में परिवर्तित करके अपने सही आंसर पर पहुंच पाओगे। इधर देखिए व, व जो है वो तत्सम होता है। जिस तरीके से य, य से शुरुआत हो रही है तत्सम शब्दों की, उसी तरीके से व से शुरुआत हो रही है, यानी व से जो वन होता है उस व से शुरुआत हो रही है तत्सम की। यही व जो है वह तद्भव में ब बन जाता है, ठीक है। व से वन जो है वह ब से बकरी जो होती है ना, वो वाला ब, वो तत्सम में बदल जाता है। कैसे, चलिए देखिए।
वणिक का है बनिया, वत्स का है बच्चा। यदि आपको नहीं भी पता होता कि वणिक का तद्भव क्या होगा, तब भी आप थोड़ा सा यहाँ पर लगा लेंगे। यदि आपको याद हो गया है कि वह जो है वो तद्भव में ब में बदल जाता है, ठीक है, तब भी आप अपने चारों ऑप्शन में इस व के तत्सम को तद्भव में बदलने के लिए ब पर ध्यान दे सकते हैं। वत्स का है बच्चा या बछड़ा, वट का है बड़, वर यात्रा का है बारात, वचन का है बचन, वाणी का है बैन, विवाह का है ब्याह, वर्षा का है बरखा, वक का है बगुला, वानर का है बंदर, विष्टा का है बीट। तो देखा आपने किस तरीके से हमने तत्सम और तद्भव को यहाँ पर भी याद कर लिया है। जहां या देखा हमने तो उसका तद्भव हमने ज कर दिया, और जहां हमने व देखा तो उसका तद्भव हमने ब कर दिया, ठीक है। रज्जु का है रस्सी, राजपुत्र का है राजपूत, ठीक है, तो राजपूत जो है वो कैसे आया, राजपुत्र, राजा का पुत्र। रक्षा का है राखी, यज्ञोपवीत का है जनेऊ। देखिए यहाँ पर या आया तो फिर वो किसमें बदल गया, जा में बदल गया, ठीक है। यूथ का है जत्था, राशि का है रास, रिक्त रीता, रोदन तत्सम का है रोना, रात्रि का तत्सम होगा रात, सॉरी रात्रि तत्सम का तद्भव होगा रात। रागी, देखिए याद रखिए रागी जो है वो है तत्सम शब्द तद्भव रूप रानी का, ठीक है। लक्ष्मण का है लखन, लज्जा का है लाज, लवंग तत्सम का है लौंग, ठीक है, लौंग को तत्सम शब्द जो है वो क्या है, लवंग। चलिए इधर देखिए, विष्टा का है बीट, विद्युत का है बिजली, वृद्ध का है बूढ़ा, व्याघ्र का है बाघ। तो इस तरीके से हमने यहां तक तो देख लिए कि वह जो है वो ब में बदल गया। चलिए अब अब यहाँ पर देखिए, जो ये श शलगम वाला श है वह आपको यहाँ पर बदलता हुआ नजर आएगा सा में, सड़क वाला सा में, ठीक है। तो जो शलगम वाला श तत्सम में आया है तो तद्भव में बदलते हुए वह सा में बदल जाता है, लेकिन हमेशा नहीं होता है। थोड़ा सा याद करने के लिए है कि श जो है वो सा में बदल जाएगा, ठीक है। तो तो अपवाद भी होते हैं, लेकिन फिर भी हम इस चीज को भी ध्यान रखेंगे। यदि आपके चार ऑप्शन में आप कंफ्यूज हो गए तब भी आप थोड़ा सा सोचकर लगा पाएंगे कि शलगम वाला श जो है वो सा में बदल जाएगा, ठीक है। तो ये भी याद रखना है कि हमेशा ऐसा नहीं भी होगा। शाप का है सराप, लेकिन जो मैंने आपको बताया कि यह जो है वो जा में बदलेगा और वह है बा में बदलेगा, वो तो डेफिनेटली ऐसा ही होगा।
शीतल का है शीतल, शुष्क का है सूखा, शर्करा का है शक्कर, शत का है सौ, शाक का है साग, शिक्षा का है सीख और सुख का है सुआ। तो अभी तक तो यही चल रहा है कि शलगम वाला शाह जो है वो सा में बदल गया। कैसे? तत्सम का तद्भव रूप जो है वो इस तरीके से बदल रहा है। तो इतने सारे आपने पढ़े तो वहां आपको अभी जो आज के वीडियो में हमने देखा कि जो य है वो ज में बदल रहा है, जो व तत्सम है वो तद्भव रूप बा में बदल रहा है, जो शलगम वाला शाह है वह सड़क वाला शाह में बदल रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से भी आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर लेपन का है लीपना, लोहकार का है लोहार, लक्षण, लक्षण का है लक्षण, लक्षण क्या है? तत्सम। ठीक है, तो देखिए बीच में क्या आया इसमें? क्षत्रिय का श। ठीक है, तो ये तत्सम ही हुआ, इसका तद्भव हुआ लक्षण। लक्ष्य का है लाख, लवण का है लौण या लोन, लक्ष्मी का है लिच्छमी, लोह का है लोहा, लोमशा का है लोमड़ी। अब इधर की तरफ देखिए आप, शाक का है साग, शिक्षा का है सीख, शुक का है सुआ, तो ये हमने देखा था। सुंड का है सूण, श्यामल का है सांवला, श्वास का है सांस, श्रृंगार का है सिंगार, श्रृंग का है सींग, श्रेष्ठी का है सेठ, सरोवर का है सरवर और श्रृगाल का है शियार। ठीक है, तो यहाँ पर तो वही हो रहा है कि जो श है वो स में बदल रहा है। तो बिल्कुल थोड़ी थोड़ी ट्रिक जो है वो भी अपने माइंड में रखिए इसी तरीके से। ठीक है, कि जो श है शलगम वाला वो तत्सम में हमें देखने को मिल रहा है, वहीं पर तद्भव में हमें क्या मिल रहा है? सड़क वाला शा। ठीक है, तो जिन बच्चों को याद नहीं होते हैं तो उनको इस तरीके से ट्रिक जो है वो भी अपने माइंड में रखनी चाहिए। नेक्स्ट है श्रावण का है सावन, षोडश का है सोलह, सप्तशती का है सतसई, संध्या का है सांझ, सपत्नी का है सौत, सपत्नी। अब देखिए शब्द शुद्धि के आपको एक शब्द मिल रहा है पत्नी। पत्नी जो है उसमें ना पर बड़ी ई की मात्रा होती है, ठीक है, छोटी ई की नहीं होती है। तो अब तक यदि आपने इस पर छोटी ई की मात्रा लगाई थी तो आप सही कर लेना उसको कि पत्नी शब्द जो होता है उसमें ना के ऊपर बड़ी ई की मात्रा होती है।
सर्प का है सांप, सश्रप का है सरसों, सत्य का है सच, सूत्र का है सूत, सूर्य का है सूरज, स्वर्णकार का है सुनार, साक्षी का है साखी, स्वप्न का है सपना और स्थल का है थल। नेक्स्ट देखिए, हरित का है हरा, हस्तिनी का है हथनी, हट हट तत्सम का है हाट तद्भव। हरिद्रा देखिए हल्दी, तो हल्दी यदि आप नहीं जानते हैं कि संस्कृत में क्या कहते हैं उसको, हरिद्रा, ठीक है, तो हरिद्रा तत्सम का तद्भव रूप होगा हल्दी। हंडी का है हांडी, हस्त का है हाथ, हरिण का है हिरन। अब देखिए शब्द शुद्धि के अकॉर्डिंग एक और शब्द आया है कि शब्द शुद्धि में यदि हिरण लिखा होगा तो वो गलत है, ठीक है, क्योंकि हम बोलते भी हिरण है, हिरण बोलते हैं, तो ये गलत होता है। आपको एग्जाम में हरिण शब्द जो है वो याद रखना है, कहीं भी हिरण शब्द आप देखते हैं वो गलत होता है, क्योंकि वो हमने अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग जो है वो बनाया है। और शब्द जो है वो मूल शब्द जो है वो है हरिण, याद रखना है, हरिण है, हिरण नहीं है, ठीक है। तो एक मार्क्स आपका चला जाएगा यदि आपने ध्यान नहीं दिया। तो हिरण जो है वो तद्भव रूप है, वास्तव में जो शब्द है वो है हरिण। हास्य का है हँसी, हीरक का है हीरा, होलिका का है होली, हिंदोलना का है हिंडोला, हृदय का है हिय, क्षण का है छिन, क्षति का है क्षति और क्षीण का है छीन। तो देखिए यदि आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं ये गलत है, बुक में गलत प्रिंट है, बिल्कुल सही प्रिंट है ये हरिण। तो इसीलिए जो भी ऑथेंटिक बुक होती हैं वो प्रूफ होती हैं एग्जामिनर को दिखाने के लिए। यदि कोई भी क्वेश्चन जो है वहां पर आ जाता है कि हाँ दो ऑप्शन जो है वो दोनों ही सही थे, ठीक है, इस तरीके से यदि हो जाता है कई बार और उस क्वेश्चन को हटाना पड़ता है और बच्चों की डिमांड होती है कि नहीं हमने तो बिल्कुल सही किया था, तो ऐसी स्थिति में बुक्स जो होती हैं जो भी उस राज्य में चल रही होती हैं तो उनको दिखाया जाता है प्रूफ के तौर पर, ठीक है। तो बिल्कुल यहाँ देखिए RBSE की बुक है हिंदी व्याकरण की, तो यहाँ है हरिण, इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है। तो इसीलिए मैंने जो भी शब्द होते हैं जिन पर मुझे फोकस कराना होता है उनको मैं आपको क्लियर करती हूँ। नेक्स्ट है देखिए, ससर्प का है सरसों, सत्य का है सच, सूत्र का है सूत, सूर्य का है सूरज, स्वर्णकार का है सुनार, साक्षी का है साखी, ये दोबारा आ गया है, स्वप्न का है सपना, स्थल का है थल, ठीक है, स्थल का क्या है थल, स्थान का है थान। तो देखिए सुविधा के अकॉर्डिंग ही हो गया है ना, स्थल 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 ज्यादा डिफिकल्ट था, किसमें बन गया थल में। स्थान इसका भी आधा सा है वो हट गया, क्या बन गया थान। ये क्या है तत्सम, स्थल तत्सम का तद्भव रूप है थल, स्थान तत्सम का है थान, स्नेह का क्या है नेह, स्पर्श का है परस, ठीक है, स्पर्श तत्सम का तद्भव क्या है परस। नेक्स्ट इधर देखिए, होलिका का है होली, हिंदोलना का है हिंडोला, हृदय का है हिय, क्षण का है छिन्न, क्षति का है क्षति, क्षीण का है छीन। अब यहाँ पर देखिए आप, क्षण तत्सम का तद्भव है छिन्न, वहीं क्षीण तत्सम का है छीन, ठीक है, ध्यान देना इसको, ठीक है। क्षण का क्या हुआ तद्भव छिन्न, लेकिन बड़ी की मात्रा जैसे ही लग गई क्षीण, तो यहाँ पर भी लग गई बड़ी की मात्रा छीन। चार का है खार, खेत क्षेत्र तत्सम का है तद्भव रूप खेत, त्रयोदश का है तेरह। तो इस तरीके से सभी हमने तत्सम तद्भव यहाँ पर क्लियर कर लिए हैं। आप लोग वीडियो को एक दो बार देखिएगा, ये आपको बहुत ही आसानी से याद हो जाएंगे। सबसे ज़्यादा जरूरी है आपको शब्दों की मात्राओं को भी ध्यान में देना है यहाँ पर। चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम देशज विदेशज शब्दों को भी करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.